जय हिंद दोस्तों, आज के इस क्लास में हम कवर करेंगे BA third year fifth semester social science समाजशास्त्र। समाजशास्त्र के पेपर का नाम है दोस्तों क्लासिकल सोशोलॉजिकल थाट। ठीक है, आगे भी देख लेंगे दोस्तों, इसका हिंदी में देख लेंगे शास्त्रीय समाजशास्त्रीय विचार। जो आपको एडमिट कार्ड मिलेगा दोस्तों उस पर आपका जो पेपर का नाम लिखा रहेगा, इंग्लिश में लिखा रहता है क्लासिकल सोशोलॉजिकल थाट। ठीक है, इसमें 40 अति महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न उत्तर है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, लास्ट तक जरूर देखिएगा। ये क्लास 5 है दोस्तों, इसके पहले जो 4 क्लास हुए हैं उसके भी वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा, या तो प्लेलिस्ट का लिंक मैं दे दूंगा, उसमें सारे वीडियोस रहेंगे। ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जरूर ज्वाइन करिएगा मुझसे, आप मुझे डायरेक्ट ग्रुप में बात कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, टेलीग्राम से जिस भी सब्जेक्ट का यूपीएच चाहिए मैं आपको फ्री में प्रोवाइड कराऊंगा, सब्जेक्टिव टाइप का। ठीक है, सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन का मेरे पास यूपीएच है दोस्तों, सब्जेक्टिव टाइप का मैं आपको फ्री में प्रोवाइड कराऊंगा। ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप का ज़रूर लिंक ज्वाइन करिए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। एक बात और दोस्तों, इस क्लास को ज़रूर शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर। ठीक है, कम से कम 5 लोगों को ज़रूर शेयर करिएगा जितने भी लोग आपसे व्हाट्सएप पर जुड़े हैं। ठीक है, इसमें दोस्तों इस क्लास में नोट्स भी दिए गए हैं, नोट्स को बहुत ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं। इसमें पहला प्रश्न पूछा है, निम्नलिखित में से किसने राज्य को समस्त बुर्जुआ के समाज कार्यों के प्रबंधन के लिए समिति माना है? तो यह माना है कार्ल मार्क्स ने, ऑप्शन नंबर सी है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर 2 देखेंगे दोस्तों, यह किसका मत था कि क्रांतियां इतिहास की वाहक हैं? तो यह मत था दोस्तों कार्ल मार्क्स का। ठीक है, कार्ल मार्क्स का मत था कि क्रांतियां इतिहास की वाहक होती हैं, इस पॉइंट को याद रखेंगे। ठीक है, नोट्स को बहुत ही ध्यान से पढ़ेंगे दोस्तों। कार्ल मार्क्स ने क्रांतियों को इतिहास के इंजन का नाम दिया है। ठीक है, इस बात को भी याद रखिएगा। अगर आपके एग्जाम में पूछेगा कि इतिहास के इंजन का नाम किसे दिया गया है तो क्रांतियों को दिया गया है। ठीक है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 3, इसमें पूछा है किसने कहा है कि अब तक अस्तित्व में आए सभी समाजों का इतिहास वर्ग संघर्ष का इतिहास है? यह किसने कहा है? तो कार्ल मार्क्स ने कहा है, ऑप्शन नंबर ए है। प्रश्न नंबर 4 देखेंगे दोस्तों, निम्नलिखित में से किसकी विशेषता वर्ग विहीन समाज की है? ये 100% मुझे लग रहा है ये क्वेश्चन आएगा जरूर आपके एग्जाम में। ठीक है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान से देख लीजिए। ठीक है, क्या पूछा है दोस्तों? वर्ग विहीन समाज की विशेषता पूछा है इसमें, तो वर्ग विहीन समाज की विशेषता होती है साम्यवाद। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा चौथे का। नोट्स को बहुत ही ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे दोस्तों। वर्गहीन समाज, क्लासलेस सोसाइटी से तात्पर्य ऐसे समाज से है जिसमें किसी भी व्यक्ति का जन्म किसी सामाजिक वर्ग सोशल क्लास में नहीं होता है। इस पॉइंट को याद रखेंगे। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न पूछा है आपसे, निम्नलिखित में से कौन इकोनॉमिस्ट का संपादक था? इकोनॉमिस्ट एक पत्रिका थी दोस्तों, इसके संपादक कौन थे? तो कार्ल मार्क्स थे इसके संपादक, ठीक है। नोट्स को बहुत ही ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे दोस्तों, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट्स है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पढ़ते रहिएगा। Jenny Minton Beddoes the Economist के प्रधान संपादक हैं, ठीक है। आपसे एग्जाम में पूछेगा कि the economist के प्रधान संपादक कौन है, तो जैनी मिंटन बेडडोज, ठीक है, इनको याद रखिएगा। 19वीं सदी के ब्रिटिश संवैधानिक विशेषज्ञ और the economist के शुरुआती संपादक वाल्टर बागेहोट थे, ठीक है, इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। जो वाल्टर बागेहोट थे ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। प्रधान संपादक कौन थे? जैनी मिंटन बेडडोज। और जो इनकी शुरुआत किया था इकोनॉमिस्ट के, जो शुरुआत किया था इन्होंने पत्रिका का, उनका संपादक कौन थे? वाल्टर बागेहेड, ठीक है। आगे पढ़ेंगे। उन्होंने 1861 से 1877 तक the economist के संपादक के रूप में काम किया, ठीक है। वाल्टर ने प्रकाशन के कवरेज को राजनीति में विस्तारित किया, इस पॉइंट को भी याद रखेंगे, ठीक है। अगला पॉइंट है दोस्तों, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, the economist के कॉलम बागहोट का नाम भी वाल्टर बागेहोट के नाम पर रखा गया है, ठीक है। अप्रैल 2017 से इसे एड्रियन वोल्ड्रिज लिख रहे हैं, इस पॉइंट को याद रखिएगा, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। आपसे पूछ सकता है कि the economist के प्रेजेंट टाइम में से संपादक कौन है, तो एड्रियन वोल्ड्रिज, ठीक है। 2017 से ये संपादन इसका कर रहे हैं the economist का, ठीक है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। प्रश्न नंबर 6 इसमें पूछा है दोस्तों, nature and end of politics नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इस पुस्तक के लेखक है दोस्तों E A Ross, option number D हो जाएगा। नोट्स को ध्यान से देख लेंगे। पॉलिटिक्स पुस्तक के लेखक अरस्तु हैं, ठीक है, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। पॉलिटिक्स बहुत ही फेमस किताब है, ठीक है, इसके लेखक अरस्तु हैं, इस बात को भी याद रखेंगे। प्रश्न नंबर 7 इसमें पूछा है दोस्तों, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, कार्ल मार्क्स का जन्म किस देश में हुआ था? कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी में हुआ था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कार्ल मार्क्स का जन्म 5 मई 1818 को जर्मनी के राइन प्रांत के ट्रियर नगर में हुआ था, ठीक है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इनका डेट याद रखिएगा, ठीक है। 5 मई 1818 को, 1818 याद रहता है दोस्तों, लेकिन आप डेट भूल जाते हैं, इस वजह से आपका प्रश्न गलत हो जाता है। 5 मई 1818 याद रखेंगे। और इनका जो जन्म हुआ था जर्मनी में हुआ था। जर्मनी में किस जगह हुआ था? तो ट्रियर नगर में हुआ था, इस बात को याद रखेंगे। उनके परिवार ने 1824 में ईसाई धर्म अपना लिया था।
17 साल की उम्र में कार्ल मार्क्स ने कानून की पढ़ाई के लिए बॉन विश्वविद्यालय में दाखिला लिया था, इस पॉइंट को भी याद रखेंगे, ठीक है। कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजेल्स को वैज्ञानिक समाजवाद का जनक माना जाता है। ये 100% आएगा आपके एग्जाम में, पूछेगा कि वैज्ञानिक समाजवाद के जनक कौन है, तो इसमें दोस्तों ऑप्शन में आपका कार्ल मार्क्स भी दिया रहेगा और the angels भी दिया रहेगा, तो याद रखिएगा, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। कार्ल मार्क्स पर लगा दीजिएगा क्योंकि कार्ल मार्क्स फर्स्ट पर्सन थे, ठीक है, सेकेंड पर्सन फ्रेडरिक एंजल्स थे, ठीक है। ए और बी करके देगा तो ए और बी हमारा दोनों सही हो जाएगा, ठीक है। अगर कार्ल मार्क्स नहीं दिया रहेगा तो फ्रेडरिक एंजल्स दिया रहेगा, तो फ्रेडरिक एंजल्स पे लगा दीजिएगा, ठीक है। मतलब आपका किसी भी तरह से प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए, आपका उत्तर गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। प्रश्न नंबर 8 इसमें पूछा है दोस्तों, revolution and counter revolution in Germany के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक कार्ल मार्क्स हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नोट्स को बहुत ही ध्यान से पढ़ेंगे दोस्तों। Revolution and counter revolution in Germany के लेखक फ्रेडरिक एंजेल्स हैं। इस किताब के कार्ल मार्क्स का भी योगदान है, इस किताब में कार्ल मार्क्स का भी योगदान है। बहुत ही ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, ये कंफ्यूज के लिए आपको दे सकता है, ठीक है। याद रखिएगा कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजल्स दोनों इस बुक से संबंधित है। कोई भी आएगा जैसे मैंने ऊपर समझाया है ठीक उसी तरह से इस प्रश्न का उत्तर देना है, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। अगला देखेंगे, revolution and counter revolution in India के लेखक डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं, इस पॉइंट को भी याद रखेंगे, ठीक है दोस्तों। प्रश्न नंबर 9 है, किसने कहा है चेतना एक सामाजिक उत्पाद है? यह किसने कहा है? तो कार्ल मार्क्स ने कहा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। प्रश्न नंबर 10 पूछा है दोस्तों, the class struggle in France के रचनाकार कौन है? कार्ल मार्क्स हैं, ठीक है। The class struggle in France के रचनाकार कार्ल मार्क्स हैं। दोस्तों इसके पहले मैंने जो कल क्लास कराया था उसमें दोस्तों मैंने बुक को कवर किया था, इसमें भी बुक को कवर किया है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्लास है, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा इस क्लास को, ये आपकी जिम्मेदारी है दोस्तों। कोई भी स्टूडेंट या फिर आपका दोस्त, भाई बहन जो भी हो, परीक्षा में अच्छे नंबर से पास हो, ठीक है। नोट्स को पढ़ेंगे। The class struggle in France साल 1850 में प्रकाशित हुई। देखिए आपके एग्जाम में दोस्तों प्रकाशन वर्ष भी पूछता है, तो इस पॉइंट को ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। अगर पूछ लेगा the class struggle in France के फ्रांस जो है वो किस साल में प्रकाशित हुआ था, तो 1850 में प्रकाशित हुआ था, ठीक है। यह कार्ल मार्क्स की लिखी हुई एक ऐतिहासिक लघु पुस्तक है, इसको भी याद रखेंगे, लघु पुस्तिका, ठीक है। इस पुस्तिका में कार्ल मार्क्स ने 1848 में फ्रांस में हुई सामाजिक और राजनीतिक उथल पुथल के पीछे आर्थिक संबंधों और वर्गों के मुद्दों का विश्लेषण किया है, ठीक है। कार्ल मार्क्स ने इस बात पर जोर दिया है कि यह यह संघर्ष सर्वहारा और पूंजीपति वर्ग के बीच नहीं था। इस पॉइंट को याद रखिएगा, संघर्ष सर्वहारा और पूंजीपति वर्ग के बीच नहीं था। अगला नोट्स देखते हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। कार्ल मार्क्स ने 1789 की फ्रांसीसी क्रांति की तुलना 1848 की फ्रांसीसी क्रांति से की है। ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। कार्ल मार्क्स ने फ्रांसीसी क्रांति को बुर्जुआ क्रांति का उदाहरण माना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये पूछेगा कि बुर्जुआ क्रांति किसे माना जाता है, तो फ्रांसीसी क्रांति को माना जाता है। इस पॉइंट को याद रखेंगे। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। प्रश्न नंबर 11 इसमें पूछा है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है? ये दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन तो पूछता है, 100% है, लेकिन इसमें दोस्तों यहाँ पर निगेटिव पूछता है। ठीक है, निगेटिव क्वेश्चंस ज़्यादा आसान होते हैं और जो सही क्वेश्चंस पूछता है इसमें थोड़ा कठिनाई होती है, तो ध्यान दीजिएगा। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है, कौन सा सही है इसमें? तो विज्ञानों का वर्गीकरण क्या दुर्खीम से संबंधित है? नहीं, यह संबंधित नहीं है। क्या ऐतिहासिकवाद जो ऐतिहासिक भौतिकवाद है स्पेंसर से संबंधित है? नहीं है। ऐतिहासिकतावाद मैनहाइम से संबंधित है? जी बिल्कुल सही है। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा सुमेलित है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। ठीक है, बाकी ये तीनों सुमेलित नहीं है। 11 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। प्रश्न नंबर 12 है दोस्तों, the poverty of philosophy में मार्क्स ने किस प्रसिद्ध विचारक के मतों का खंडन किया है? तो प्रोधा के विचारों का खंडन किया है। किस पुस्तक में? The poverty of philosophy, इस पॉइंट को याद रखेंगे। प्रश्न नंबर 13 इसमें पूछा है, वैज्ञानिक समाजवाद के संस्थापक कौन थे? वैज्ञानिक समाजवाद के संस्थापक कार्ल मार्क्स थे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। प्रश्न नंबर 14 इसमें पूछा, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, पैरेटो ने कितने विशिष्ट चालकों की विवेचना की है? तो पैरेटो ने दोस्तों 50, ठीक है, 50 विशिष्ट चालकों की विवेचना की है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। 14 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। दोस्तों इम्पोर्टेंट जो नोट्स हैं उसे हम ध्यान से देखते चलेंगे, मोस्ट इम्पोर्टेंट है। परेटो ने सामाजिक परिवर्तन के चक्र के 3 मुख्य पक्ष बताए हैं, राजनीतिक, आर्थिक, आदर्शात्मक। ठीक है, आपके एग्जाम में पूछेगा, इस पॉइंट को याद रखेंगे। ठीक है, परेटो सिद्धांत जिसे 80/20 नियम के रूप में भी जाना जाता है, एक ऐसी घटना है जो बताती है कि लगभग 80% परिणाम 20% कारणों से आते हैं। परेटो विश्लेषण एक शक्तिशाली गुणवत्ता और निर्णय लेने वाला उपकरण है। ठीक है, आपसे पूछ लेगा दोस्तों 80/20 नियम किसके हैं, तो किसके हैं, तो परेटो के हैं, इस पॉइंट को याद रखेंगे। आपसे पूछेगा एग्जाम में कि सामाजिक परिवर्तन के चक्र का सिद्धांत किसने दिया था, तो परेटो ने दिया था। तो उसमें कितने सिद्धांत दिए थे, तो 3 सिद्धांत दिए थे। कौन कौन से हैं, राजनीतिक, आर्थिक और आदर्शात्मक।
प्रश्न नंबर 15 इसमें पूछा है, पैरेटो मूलतः कहाँ के निवासी थे? तो पैरेटो दोस्तों फ्रांस के मूलतः निवासी थे, इस बात को याद रखेंगे, ठीक है। नोट्स को ध्यान से पढ़ लेंगे दोस्तों। इतालवी अर्थशास्त्री और समाजशास्त्री विल्फ्रेड पैरेटो 1848 से 1923 का जन्म पेरिस फ्रांस में हुआ था, ठीक है। यानी 1848 में उनका जन्म हुआ था और 1923 में वो स्वर्ग सिधार गए थे, इस पॉइंट को याद रखेंगे। आपसे पूछेगा दोस्तों कि समाजशास्त्र का जनक कौन है? तो समाजशास्त्र का जनक ऑगस्ट काम्टे को माना जाता है, ठीक है। फ्रांसीसी दार्शनिक ऑगस्ट काम्टे 1798 से 1857, जिन्हें अक्सर समाजशास्त्र का जनक कहा जाता है, उन्होंने पहली बार 1838 में समाज के वैज्ञानिक अध्ययन को संदर्भित करने के लिए समाजशास्त्र शब्द का इस्तेमाल किया था। आपसे एग्जाम में पूछेगा कि समाजशास्त्र का इस्तेमाल सबसे पहले किसने किया था? तो ऑगस्ट काम्टे ने किया था, ठीक है। किस सन में किया था? तो 1838 में किया था, इस पॉइंट को याद रखेंगे। अगला नोट्स ध्यान से पढ़ेंगे। समाजशास्त्र का प्रथम नाम क्या है? तो ऑगस्ट कोंत ने आरंभ में इस विज्ञान का नाम सोशल फिजिक्स रखा था, इस पॉइंट को याद रखेंगे, ठीक है। अब सब पूछेगा दोस्तों कि समाजशास्त्र का प्रथम नाम क्या था? तो सोशल फिजिक्स था, इस पॉइंट को याद रखेंगे, ठीक है। शाब्दिक रूप से समाजशास्त्र दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला शब्द है सोशियस, लैटिन भाषा से, तथा दूसरा शब्द है लोगस, ग्रीक भाषा से लिया गया है, ठीक है। समाजशास्त्र के लिए उपयोगी पुस्तक ए स्टडी ऑफ हिस्ट्री के लेखक अर्नाल्ड टॉयनबी हैं, ठीक है। आपसे एग्जाम में पूछेगा कि ए स्टडी ऑफ हिस्ट्री के लेखक कौन है? तो अर्नाल्ड टॉयनबी हैं, ठीक है। और ये भी पूछता है दोस्तों, इस पॉइंट को मोस्ट इम्पोर्टेंट ये है, इस लाइन को भी आप याद रखेंगे, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, पढ़ते रहिएगा। प्रश्न नंबर 16 इसमें पूछा है, पैरेटो का जन्म कब हुआ था? पैरेटो का जन्म 1848 में हुआ था, अभी ऊपर हम लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। पैरेटो का पूरा नाम विल्फ्रेडो फेडरिको दामासो पैरेटो है, ठीक है। आपसे एग्जाम में दोस्तों इनका पूरा नाम भी पूछेगा तो याद रखिएगा इनका पूरा नाम। विल्फ्रेडो पैरेटो का जन्म 15 जुलाई 1848 को पेरिस में हुआ था, पेरिस यानी फ्रांस में, ठीक है। इस पॉइंट को याद रखिएगा, सबसे मोस्ट पॉइंट है 15 जुलाई, ठीक है। 1848 याद हो गया दोस्तों, तो 15 जुलाई को भी याद कर लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों डेट की वजह से हमारा प्रश्न कभी कभी गलत हो जाता है, ठीक है।
पेरेटो की कुछ और खोजें, पेरेटो ने किसकी किसकी खोज की थी मैंने उसका भी यहाँ पर लिखा है, ये भी एग्जाम में आपको पूछेगा। तो दोस्तों पहले सामाजिक चक्र सिद्धांत का खोज पेरेटो ने किया है, ठीक है। अभिजात वर्ग के संचलन का भी, कल्याणकारी आर्थिक सिद्धांत, पेरेटो दक्षता, इन सभी की खोज पेरेटो ने की है। आपसे एग्जाम में पूछेगा कि अभिजात वर्ग के संचलन का सिद्धांत किसने प्रतिपादन किया था, तो पेरेटो ने किया था, ठीक है। पूछेगा कि पहले सामाजिक चक्र का सिद्धांत किसने दिया था, तो पेरेटो ने दिया था। इस टाइप से क्वेश्चन पूछेगा तो याद रखिएगा। प्रश्न नंबर 17 है, पेरेटो की पुस्तक कोर्स डी इकोनॉमी पॉलिटिक्स कब प्रकाशित हुई? देखिए यहाँ प्रकाशन वर्ष पूछा है, इसलिए मैं कभी कभी जो बुक्स है मैं उनका प्रकाशन भी लिख दिया हूँ, ठीक है, ताकि आपका एग्जाम में एक भी प्रश्न गलत ना होने पाए, ठीक है। तो दोस्तों पेरेटो की एक पुस्तक है कोर्स डी इकोनॉमी पॉलिटिक्स, यह 1896 में प्रकाशित हुई थी, ठीक है। यह भी पूछेगा कि कोर्स डी इकोनॉमी पॉलिटिक्स के पुस्तक, इस पुस्तक के लेखक कौन है, तो पेरेटो हैं, इस पॉइंट को याद रखेंगे, ठीक है। प्रश्न नंबर 18 इसमें पूछा है दोस्तों, पेरेटो की पुस्तक the socialist system कब प्रकाशित हुई? यहाँ भी प्रकाशन वर्ष पूछा है, तो यह 1902 में प्रकाशित हुई थी, ठीक है। 1902 में the socialist system प्रकाशित हुई थी। पूछेगा कि the socialist system पुस्तक के लेखक कौन है, तो पेरेटो हैं, इस बात को याद रखेंगे। प्रश्न नंबर 19 दोस्तों है, मैनुअल ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी कब प्रकाशित हुई? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये भी, तो यह भी 1906 में प्रकाशित हुई थी, ठीक है। मैनुअल ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी कब प्रकाशित हुई? 1906 ईस्वी में। दोस्तों इसके लेखक कौन है, चलिए जानते हैं। मैनुअल ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी साल 1906 में प्रकाशित हुई। यह किताब विल्फ्रेडो पेरेटो ने लिखी थी, इस बात को याद रखेंगे, ठीक है। मैनुअल ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी के पुस्तक के लेखक कौन है? विल्फ्रेड पेरेटो, ठीक है। यह कब प्रकाशित हुई? 1906 में। प्रश्न नंबर 20 है दोस्तों, पेरेटो को दोस्तों समाजशास्त्र में किस नाम से जाना जाता है? पेरेटो को दोस्तों समाजशास्त्र में मनोवैज्ञानिक समाजशास्त्र के नाम से जाना जाता है, इस बात को याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न नंबर 21 है, पेरेटो ने अपने समाजशास्त्र को क्या कहा है? तो पेरेटो ने अपने समाजशास्त्र को तार्किक प्रयोगवाद विज्ञान, ठीक है, समाजशास्त्र को कहा है। पेरेटो ने अपने समाजशास्त्र को तार्किक प्रयोगात्मक विज्ञान कहा है, इस बात को याद रखेंगे। प्रश्न नंबर 22 है, किसने लाज ऑफ इमिटेशन पुस्तक लिखी है? तो टार्डे ने लिखी है, ऑप्शन नंबर बी है।
दोस्तों इम्पोर्टेंट पॉइंट को नोट्स करते हुए चलेंगे, ठीक है। The law of attraction किताब को एस्थर और जेरी हिक्स ने लिखा है, ठीक है। The law of attraction किताब को किसने लिखा है? एस्थर और Jerry Hicks. The spirit of laws नाम की किताब को 1748 में बैरन डी मॉन्टेस्क्यू ने लिखा था। यह किताब 1750 में प्रकाशित हुई। आपसे एग्जाम में पूछेगा कि the spirit of laws नामक पुस्तक किसकी है, तो मॉन्टेस्क्यू ने लिखा था। तो the spirit of laws का प्रकाशन कब हुआ था? तो 1750 में हुआ था, ठीक है। यह किताब कब लिखी गई थी? तो 1748 में, ठीक है। इस बात को भी याद रखेंगे। इम्पोर्टेंट बुक है दोस्तों, यह फेमस बुक है the spirit of laws, ठीक है। प्रश्न नंबर 23 इसमें पूछा है दोस्तों, sociological theory its nature and growth पुस्तक किसने लिखी है? तो इस पुस्तक के लेखक टीमा सेफ जी हैं। 23 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 1998 में इंटरनेशनल सोशियोलॉजिकल एसोसिएशन ने रॉबर्ट के मर्टन की किताब social theory and social structure को 20वीं सदी की तीसरी सबसे अहम समाजशास्त्री किताब माना है। इस पॉइंट को भी याद रखिएगा, ठीक है। प्रश्न नंबर 24 इसमें पूछा है, प्रत्याशित समाजीकरण की अवधारणा किसने दी है? तो आर के मार्टन ने दी है। प्रत्याशित समाजीकरण की अवधारणा आर के मार्टन ने दी है। प्रश्न नंबर 25 पूछा है, निम्नलिखित अवधारणाओं में से कौन सी पैरेटो द्वारा दी गई है? इन चारों में से कौन सी दोस्तों अवधारणा है जो पैरेटो द्वारा दी गई है? तार्किक एवं अतार्किक अवधारणा पैरेटो द्वारा दी गई है। प्रश्न नंबर 26 है, शास्त्रीय प्रकार्यवाद की मूलभूत मान्यताओं की आलोचना की गई है, टालकाट पार्सन्स द्वारा की गई है। प्रश्न नंबर 27 इसमें पूछा है दोस्तों, फोक अर्बन कॉन्टिन्यूम की अवधारणा संबंध है, तो रॉबर्ट रेडफील्ड से संबंधित है। इम्पोर्टेंट नोट को ध्यान दीजिएगा दोस्तों, लोक शहरी सातत्य फॉल्क अर्बन कॉन्टिन्यूम की अवधारणा मानव विज्ञान और समाजशास्त्र में एक सैद्धांतिक निर्माण है। इस पॉइंट को याद रखिएगा, ठीक है। आपके एग्जाम में दोस्तों ये नहीं अगर पूछेगा फॉल्क अर्बन कॉन्टिन्यूम तो इसे याद रखिएगा, लोक शहरी सातत्य, ठीक है। यह अवधारणा ग्रामीण लोक समाजों से शहरी आधुनिक समाजों में एक सहज और क्रमिक संक्रमण को दर्शाती है। अमेरिकी समाजशास्त्री रॉबर्ट रेडफील्ड ने साल 1941 में पहली बार इस अवधारणा को पेश किया था, ठीक है। लोक शहरी सातत्य की अवधारणा किसने पेश की थी? तो दोस्तों रॉबर्ट रेडफील्ड ने की थी। किस सन में की थी? तो 1941 में की थी, ठीक है। अभी ये नहीं पूछेगा अगर कि लोक शहरी सातत्य फॉल्क अर्बन कंटिन्यू पूछेगा तो भी याद रखिएगा, ठीक है। इन दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों सेम ही है। और सबसे ज़्यादा इसे याद रखिए लोक शहरी सातत्य, ठीक है, हिंदी में ज़्यादा पूछेगा।
प्रश्न नंबर 28 है इसमें, किसने projection of selves in everyday life पुस्तक लिखी है? तो इस पुस्तक के लेखक बर्गर एंड लकमैन हैं, ऑप्शन नंबर सी है। प्रश्न नंबर 29 है, सिविलाइजेशन एंड क्लाइमेट पुस्तक किसने लिखी है? तो इस पुस्तक के लेखक हंटिंगटन है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 29 का। प्रश्न नंबर 30 है, scientific study of human society पुस्तक के लेखक कौन हैं? इस पुस्तक के लेखक F.H. Giddings हैं और 30 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। प्रश्न नंबर 31 है दोस्तों, the elementary forms of the religious life, laugh यहाँ लिखा है, लाइफ नहीं है सॉरी, लाफ पुस्तक किसने लिखी है? तो इस पुस्तक के लेखक इमाइल दुर्खीम है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है, ठीक है, फेमस किताब है, याद रखिएगा इसे। The elementary forms of the religious life पुस्तक किसने लिखी है? इमाइल दुर्खीम ने लिखी है। हो सकता है दोस्तों यहाँ पर टाइपिंग में भी गलती हो जाएगी, ठीक है, तो लाइफ और लाफ को दोनों याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, इतना तो आप ध्यान दीजिए, ठीक है। The elementary forms of the religious, यहाँ लाइफ होगा या फिर लाफ होगा, तो इसके लेखक इमाइल दुर्खीम है, इस पॉइंट को याद रखेंगे, ठीक है। टाइपिंग में कभी कभी हमसे भी गलती हो जाती है तो उसके लिए सॉरी। प्रश्न नंबर 32 इसमें पूछा है दोस्तों, the division of labour in society के लेखक कौन हैं? इमाइल दुर्खीम है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। The division of labour in society के लेखक इमाइल दुर्खीम है। दोस्तों एक प्रश्न को मैं दो बार इसीलिए पढ़ता हूँ ताकि ये पता नहीं आप दोबारा पढ़ पाएंगे कि नहीं, इस क्लास को दो बार पढ़ते हैं दोस्तों ताकि एग्जाम में आप भूले ना, अच्छे से आपको याद हो जाए, ठीक है। नोट को देख लेंगे दोस्तों। इस पुस्तक का प्रकाशन 1893 में हुआ था। प्रकाशन वर्ष जरूर याद रखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। प्रश्न नंबर 33 है दोस्तों, the rules of sociological method पुस्तक किसने लिखी है? The rules of sociological method पुस्तक इमाइल दुर्खीम ने लिखी है। 33 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट को देखते चलेंगे दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। इमाइल दुर्खीम की सन 1912 में प्रकाशित धार्मिक जीवन के प्रारंभिक रूप the elementary forms of religious life, ठीक है। देखिए मैंने वहाँ पर बोला ना लाफ वहाँ पर लिखा गया था, उसके लिए सॉरी, यहाँ लाइफ लिखा है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। The elementary forms of religious life, ठीक है, 1912 में प्रकाशित हुई थी, प्रकाशन वर्ष याद रखिएगा, मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और इनके कुछ पुस्तक भी उल्लेखनीय है, ध्यान दीजिएगा।
1893 में the division of labour in society लिखी गई थी, ठीक है। 1895 में the rules of sociological method लिखे थे इन्होंने। ले सुसाइड 1897, 1898 में एल एनी सोशियोलॉजिकल पत्रिका की स्थापना की, मोस्ट इंपॉर्टेंट है एल एनी सोशियोलॉजिकल, ठीक है। कठिन प्रश्न अगर पूछेगा तो ये पूछेगा आपसे एल एनी सोशियोलॉजिकल पत्रिका, ठीक है, 1898 में, इस पॉइंट को याद रखेंगे। और 1912 में the elementary forms of the religious life, ठीक है, इस पॉइंट को याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। पांचों इमाइल दुर्खीम जी की है। आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा, चाहे तो आप दोबारा पढ़ लीजिएगा इस क्लास को, इंपॉर्टेंट क्लास है। आत्महत्या का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? आत्महत्या का सिद्धांत इमाइल दुर्खीम ने प्रतिपादित किया है। प्रश्न नंबर 35 इसमें पूछा है दोस्तों, प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक स्पेंसर हैं, ऑप्शन नंबर बी है। प्रश्न नंबर 36 है, फर्स्ट प्रिंसिपल्स के लेखक कौन है? फर्स्ट प्रिंसिपल्स के लेखक हर्बर्ट स्पेंसर हैं, ठीक है। स्पेंसर दोस्तों लिखा रहेगा या तो हर्बर्ट स्पेंसर लिखा रहेगा, तो याद रखिएगा, ठीक है। 37 नंबर प्रश्न है, a introduction to social psychology पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं मैकडॉगल, ऑप्शन नंबर डी है। सभी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़कर जाइएगा, ठीक है। समाजशास्त्रीय चिंतन के क्षेत्र में त्रिस्तरीय नियम का प्रतिपादक कौन था? तो त्रिस्तरीय नियम का प्रतिपादक ऑगस्ट काम्टे थे। इस पॉइंट को याद रखिएगा, ठीक है। पूछेगा जरूर कि त्रिस्तरीय नियम के प्रतिपादक कौन थे? Auguste Comte। प्रश्न नंबर 39 पूछा है, ह्यूमन जियोग्राफी पुस्तक किसने लिखी है? ये दोस्तों फेमस पुस्तक है, ठीक है। जो फेमस पुस्तक है वो हर साल पूछे जाते हैं, ठीक है, ध्यान में रख के जाइएगा इसे। 75 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, 65 करने होंगे, ठीक है। प्रश्न पत्र को दोस्तों बहुत ही ध्यानपूर्वक पढ़कर ही उसका उत्तर दें, ठीक है। ह्यूमन जियोग्राफी पुस्तक किसने लिखी है? तो बीरस्टीड ने लिखी है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। प्रश्न नंबर 40 है दोस्तों, रिलीजियन ऑफ ह्यूमैनिटी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? रिलीजियन ऑफ ह्यूमैनिटी नामक पुस्तक के लेखक ऑगस्ट काम्टे हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 40 का। नोट्स को बहुत ही ध्यानपूर्वक देखेंगे। The religion of humanity an essay किताब 25 फरवरी 2019 को प्रकाशित हुई थी। यह किताब 338 पेज की है, ठीक है। इसे वेंटवर्थ प्रेस ने प्रकाशित किया था, ठीक है। याद रखिएगा, the religion of humanity नामक जो पुस्तक थी वह कब प्रकाशित हुई है? 25 फरवरी 2019। ये इम्पोर्टेंट हो जाएगा क्योंकि ये हाल ही में इस पुस्तक का प्रकाशन हुआ है, ठीक है। तो the religion of humanity याद रखिएगा, इम्पोर्टेंट है। 338 पेज की है यह किताब। इसे किसने प्रकाशित किया था?
वेंटवर्थ प्रेस ने, ठीक है। उम्मीद है दोस्तों जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। शेयर ज़रूर कर दीजिएगा इसे अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। छठे सेमेस्टर में धमाकेदार तैयारी करेंगे। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जरूर ज्वाइन करिएगा, आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं, प्राइवेट नहीं है ग्रुप, ठीक है। सभी जो स्टूडेंट है, छात्र छात्राएं हैं, सभी हमसे पर्सनली बात करते हैं, तो आप लोग भी कर सकते हैं, ठीक है। सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा फ्री में यूपीएच का, ठीक है। तो आपको मैसेज कर देना है और दोस्तों एक लाइक करके जाइएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।